एक नहीं दो नहीं बलकि तावर तो एक के बाद एक बरसाई गई कई गोलिया और उतार दिया मौत के घाट कुछ ऐसा ही दिख रहा होगा आपके अपने स्क्रीन पर और ये कोई शूटिंग या गेम नहीं बलकि कैमरे के सामने गुंडागर्दी और क्राइम की लिस्ट को और लंबी करने की एक खुले आम साजिश है जहां बात कर रहे हैं राजस्थान के जैपूर में हुए राश्ट्रिय राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष सुकुदेव सिंग गोगामेडी मर्डर इस मर्डर को मात्र देख लेने भर से ही इंसान के मन में खौफ पैदा हो जाए और सुरक्षा व्यूस्था को लेकर एक नहीं बलकि कई सवाल खड़े हो जाएंगे दरसल राजथान की राजधानी जैपुर में नई सरकार के सामने लौरिस विश्णोई गैंग ने बड़ी चुनोती पेश कर राश्ट्री राजपूत करणी सेना के अध्यक्ष के घर में घुसकर हत्या कर दी लौरिस विश्णोई गैंग के रोहित गोदारा ने इस हत्या की जिम्मधारी लिए है हमले का CCTV फुटेज भी सामने आया है जिसमें गोगा मेडी से बादचीत करने पहुंचे बदमाशों ने अचानक ही उनपर फाइरिक कर दी किसी को समभलने का मौका तक नहीं दिया क्रॉस फाइर में एक हमलावर की भी मौत हो गई है तीन लोग यहां आये थे यहां बाहर से सूचना दे दिया कि मिलना है हमें सुप्देव सिंग्जी से तो सुप्देव सिंग्जी से उनका जो सेक्यूरिटी है पुझा के पूछ लिया तो उनका अनुमदी मिलने के बाद तीनों लोग अंदर गया वहां करेबन दस एक मिनिट उनके साथ बातसीत किया दस एक मिनिट के बाद उनके उपर फाइरिंग किया उस फाइरिंग में सुप्देव सिंग्जी का डेथ हो गया उनके बगल में जो सेक्यूरिटी घड़ा था उनके भी गोली लग गया वो अभी हॉस्पिटल में, ICU में है और इस क्रॉसफायर में, क्रॉसफायर के दवरान तीन हमलावरों में एक का भी डेथ हो गया इस हाई प्रोफाइल मर्डर की जानकारी आग की तरह फैल गए घटना पर राजबूद समुदाय के लोगों ने कड़ी नाराजगी जाहिर करते हुए सड़कों पर प्रदर्शन शुरू कर दिया सुग्देव सिंग के समर्थ को और राजबूद समुदाय के लोग बड़ी संथा में विरोध के लिए उतर आये सड़कों को जैम कर नारेबाजी इस गटना के बाद शहर में महौल बिगणने की आश्रमका के बीच पुलिस पुर्शासन हरकत में आया है राजबूद समाज ने बुद्वार को जैपुर बंद कराने का ऐलान करने के साथ ही मुझे ने और गारियां रोकने की चेताओं नहीं दिये गोगा मेड़ी जी राश्ची अद्धिक से हमारे करनी से ना के और बहुत ही बले है और सर्व समाज के बिक्ति थे और हमारे समाज को बुरे समाजों को शती पहुची है ये एक सडियंत्र था और वो सुरुक्षा के लिए कंटिनियूस दो साल से मांग कर रहे थे परन्तु उनको सुरुक्षा नहीं दी गई उसका परणाम ये हुआ का आज उनकी दिन धारे घर में बैडरूम में जाके हत् उनकी प्रावदान ने होगा वही केंद्रिय मंत्री गजेंदिस दिंग शेखावत ने इस हध्या कांट पर दुख जताते हुए पुरू की गहलोज सरकार पर निशाना साधा है शेखावत ने कहा कि सुपदेव सिंग को जान से मारने की कई धंकिया मिली थी मगर पुरू सर और पुलिस पुर्शासन ने इस पर ध्यान नहीं देते हुए परयाप्त सुरक्षा नहीं दी थी किया था लेकिन दुर्बाग्य से जिस स्थर पर उनको सुरक्षा मिलनी चाहिए थी उस स्थर पर सुरक्षा प्रदान नहीं की गई निश्चित रूप से इसके लिए भी जिम्मेदारी तैय करने की आवश्यक्ता है और साथ साथ में जिन लोगों ने ये दुर्दान तक्र कियान और शांती के शाशन कायम हो